हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर मनोज कुमार सिंह स्वागत करता हूं आपका Manoj IAS YouTube channel में। आज हम प्रीवियस ईयर के कुछ प्रश्नों पर चर्चा करेंगे, जिसमें ये मेरी एक श्रृंखला है, यह लगातार चलती रहेगी जब तक इतिहास का पूरा पाठ्यक्रम खत्म नहीं हो जाता तब तक ये चलता रहेगा। और इसमें पहला आज हमारा जो क्वेश्चन है जो है पाषाण काल। पाषाण काल से प्रीवियस ईयर में कौन-कौन से प्रश्न आए हैं और किन-किन परीक्षाओं में आए हैं और उसका उत्तर क्या होगा, यह समझ विकसित करने के लिए हम इन प्रश्नों का उत्तर देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है आपका, रॉबर्ट बुशफुट थे एक क्या थे? आप बता दें आपको, रॉबर्ट बुशफुट एक भूगोल वेत्ता थे। क्या थे? एक भूगर्भ वैज्ञानिक थे, भूगो, भूगर्भ वेत्ता कह सकते हैं इनको, भूगर्भ जो है वैज्ञानिक थे। तो इसका ए नंबर सही है, लेकिन आपको बता दें कि रॉबर्ट बुशफुट जो है भूवैज्ञानिक के अतिरिक्त जो है इनका बहुत बड़ा कार्य रहा है पुरातत्वविद। इन्होंने ही सबसे पहले भारत में हैंडैक्स और क्लीवर जैसे उपकरणों को पलवरक नामक स्थान से प्राप्त किया था। तो ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है उत्तर प्रदेश यूपी लोअर सबऑर्डिनेट में प्री में आया है 2015 में। अगला है कोपेनहेगन। कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण कांस्य लोहा त्रियुगीन विभाजन किया था। किसने किया था ये बात आपसे पूछा जा रहा है, तो ये किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, थॉमसन ने किया था। किसने किया था? थॉमसन ने किया था। किसने किया था? थॉमसन ने किया था। दूसरे का ए होगा, थॉमसन ने किया था। अगला है उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ हुआ था। तो पशुपालन का अगर बात करें तो उत्खनन जो है हुआ था मध्य पाषाण काल से। उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का आरंभ माना जाता है या उत्पत्ति मानी जाती है, वो कहाँ से मानी जाती है? मध्य पाषाण काल से। और मनुष्य ने सबसे पहले किसको पाला था? कुत्ते को पाला था। किसको पाला था? कुत्ते को सबसे पहले यह पालतू बनाता है। तो उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ जो है मध्य पाषाण काल से माना जाता है। कुत्ते को इसने पालतू क्यों बनाया आपको मैं बता दूं, क्योंकि मनुष्य को आप जैसा कि आप जानते हो कच्चे मांस खाता था और या पकी मांस जब भून को खाने लगा था तो वो क्या करता था कि मांस को खा लेता था, हड्डियां उसकी आसपास फेंक देता था, जिसे कुत्ते जो है खाने के लिए आ जाते थे और वो मनुष्य के करीब इसलिए आ गए क्योंकि वो जब भौंकते थे और उनके भौंकने से जो जंगली जानवर जिससे मनुष्य को खतरा होता था या शिकार को पकड़ने में मदद करते थे, इसलिए मनुष्य और कुत्तों के बीच में करीबियां बढ़ती गई। और आज भी मनुष्य का जो है सबसे प्रिय पशुओं में से कुत्ता है। मध्य पाषाणिक प्रसंगों में पशुपालन के प्रमाण जहां से मिले वह स्थान कौन सा है आपको बता दें, वह स्थान है आपका क्या है, चौथे का जो है सी होगा आदमगढ़। क्या है? आदमगढ़। आदमगढ़ में सबसे पहले जो है इस प्रकार का साक्ष्य प्राप्त होता है। अगला है निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डी का उपकरण प्राप्त हुआ है? तो Chopani Mando, A Chopani Mando, B Kankaria, C Mahdaha, D Sarai Nahar Rai. आप पांचवा है, पांचवा विवादित क्वेश्चन रहा है, इसका आपको बता दें महदहा और सराय नाहर राय ये दोनों होंगे, क्योंकि ये दोनों कहाँ हैं? प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश, प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश में है, ये इलाहाबाद के ठीक बगल में है, प्रयाग डिस्ट्रिक्ट के, और यह गंगा नदी के किनारे बसा हुआ खूबसूरत शहर है। यहाँ पर काला कांकर इसका राजभवन है जो बहुत ही प्रसिद्ध रहा है, जहाँ पर सुमित्रानंदन पंत ने बैठ करके ही वहाँ पर नौका विहार नामक कविता लिखी थी। तो आपको बता दें यह स्थान है जहाँ पर मनुष्य के जो है प्रतापगढ़ में यहाँ पर मनुष्य मतलब हड्डी के उपकरण प्राप्त होते हैं, मनुष्य द्वारा हड्डी के उपकरण बनाए जाने का साक्ष्य यहाँ से प्राप्त होता है। और आंवला उत्पादन में उत्तर प्रदेश में या भारत में प्रथम स्थान रखता है, इसे जीआई टैग भी मिला है किसको? प्रतापगढ़ को। अगला है हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं, कहाँ से? आपको बता दें सरा ना, सराय नाहर राय से प्राप्त होंगे, यह निश्चित है। और दूसरा क्या है इसका जो है आपको बता दें छठवां का भी ए और बी दोनों सही है, सरा सराय नाहर राय और महदहा, ये दोनों स्थान वहां पर हैं, ये दोनों से प्राप्त होते हैं, ये दोनों ए एंड बी इसका आंसर हो जाएगा, A and B, A and B दोनों इसके आंसर हैं, ठीक है। तो छठवें का आंसर हो जाएगा A and B, R O की मेंस परीक्षा में पूछा हुआ है। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले हैं, कहां से? आपको बता दें युग्म समाधियां सबसे पहले प्राप्त हो रही सराहर, सराय नाहर राय, सराय नाहर राय, सातवां का होगा इसका बी दमदमा से। क्या होगा? दमदमा से होगा, सराय नाहर राय नहीं होगा, महदहा नहीं होगा, लंगनाज नहीं होगा, क्या होगा? दमदमा होगा। दमदमा इसका उत्तर है सातवां का बी।
अगला है आठवां, खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी कहां से? नवपाषाण काल में, मध्यपाषाण काल में, पुरापाषाण काल में, प्रोटो ऐतिहासिक काल में। तो आपको बता दें इसका आंसर होगा आठवां, आठवां का ये होगा नवपाषाण काल में। नवपाषाण काल में मनुष्य ने सर्वप्रथम खेती करना प्रारंभ किया। अगला प्रश्न है आपका, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिलता है? भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो कहाँ से मिलेगा? नर्मदा घाटी। कहाँ से प्राप्त होता है? नर्मदा घाटी। नर्मदा घाटी से मनुष्य के साक्ष्य सबसे पहले प्राप्त होते हैं भारत में। जबकि अगर बात करें तो उपमहाद्वीप में, भारतीय उपमहाद्वीप में तो कहाँ प्राप्त होगा? कहाँ से प्राप्त होगा? कमेंट बॉक्स में आप लिख के बताएंगे। आगे हम देखते हैं, शायद इसका उत्तर मिल जाए आपको। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था, तो आपको बता दें मनुष्य ने सबसे पहले जौ अनाज को, जौ को मनुष्य द्वारा सबसे पहले प्रयोग किया जाने लगा। इसके बाद क्रमशः गेहूं, फिर चावल, फिर बाजरा जैसे मोटे अनाजों का उपयोग भी किया जाने लगा। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त होता है कहाँ से? मेहरगढ़ से। आपको बता दें भारतीय उपमहाद्वीप में अगर बात करें तो प्राचीनतम खेती का साक्ष्य जो प्राप्त होता है कहाँ से? मेहरगढ़ से प्राप्त होता है। जबकि अगर भारत में बात करें तो लहुरा देव से प्राप्त होगा। कहाँ से प्राप्त होगा? लहुरा देव से प्राप्त होगा। अगला है प्रश्न है, आपको बता दें बारहवां नंबर, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुआ है कहाँ से? आपको बता दें यह होगा मेहरगढ़। मेहरगढ़ कहाँ है? बलूचिस्तान में है, यहां से प्राप्त हो रहा है। अगला है, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ प्राप्त हो रहा है? भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हो रहा है मेहरगढ़। नवपाषाण युग में भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस स्थान पर कृषि के अभ्युदय के प्रारंभिक साक्ष्य प्राप्त होते हैं? तो भारतीय उपमहाद्वीप की बात कर रहा है तो क्या हो जाएगा? मेहरगढ़ हो जाएगा। अगला है, भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं कहां से? भारत में पशुपालन एवं कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त होगा, वह कहां से प्राप्त होगा? आपको बता दें इसका आंसर होगा उपयुक्त में से कोई नहीं
और या एक से अधिक। ये बीपीएससी का क्वेश्चन है, इस प्रकार से इसमें आंसर आता है। उस स्थल का नाम बताइए जहां से प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। तो आपको
बता दें स्थायी जीवन कहाँ होता है? जहां पर खेती होती है। तो खेती के लिए स्थायी जीवन की जरूरत होती है। तो सबसे पहले इस ऑप्शन में दिए गए मेहरगढ़, मेहरगढ़ से स्थायी जीवन का प्रमाण प्राप्त होने लगते हैं। धौलावीरा सिंधु सभ्यता का पूरा स्थल है और किले गुल मोहम्मद और कालीबंगा। कालीबंगा भी उसका है, यह राजस्थान में है। कालीबंगा का मतलब होता है काले रंग की चूड़ियां। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किन स्थानों से मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं? अवधे, बोरी, बागोर, लखनिया। तो सत्रह नंबर क्वेश्चन है, सत्रह नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा सी, बागोर। बागोर से सबसे पहले मध्य पाषाण काल में पशुपालन के अवशेष प्राप्त होते हैं। निम्नलिखित में से किसको चालकोलिथ युग भी कहा जाता है? पूरा पाषाण काल, नवपाषाण काल, ताम्र पाषाण युग को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? ताम्र पाषाण काल को कहा जाता है। लोहे का ज्ञान अभी तक नहीं था। वैदिक सभ्यता के अंतिम चरण में लोहे का ज्ञान मनुष्य को होने लगा था। अगला है, निम्नलिखित में से किस एक पुरास्थल से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो वह कौन हो जाएगा? मेहरगढ़। जैसा कि आप देख रहे थे अभी पाषाण काल में भी खेती का साक्ष्य मिल रहा था, तो क्या हो जाएगा आंसर नंबर बी। क्या हो जाएगा? उन्नीस का बी, मेहरगढ़। क्या हो जाएगा? मेहरगढ़ हो जाएगा। नवदा टोली का उत्खनन किसके द्वारा कराया गया था? तो नवदा टोली का उत्खनन किसने कराया था? के डी वाजपेयी ने, बी एस वांकड़ ने और एच डी सांकलिया ने, मार्टिमर हिल ने। आपको बता दें इसका हो जाएगा सी, एच डी सांकलिया ने कराया था। किसने कराया था? सी नंबर ऑप्शन सही होगा बीस का, एच डी सांकलिया ने कराया था। अगला है, नवदा टोली किस राज्य में अवस्थित है? नवदा टोली, नवदा टोली कहाँ स्थित है? इक्कीस का नवदा टोली आपको बता दें नवदा टोली स्थित है मध्य प्रदेश में। नवदा टोली कहाँ है? मध्य प्रदेश में स्थित है। बृहद पाषाण उप स्मारकों की पहचान की गई है सन्यासी गुफाओं के रूप में, मृतकों को दफनाने के स्थान के रूप में। आपको बता दें इसका आंसर होगा मृतकों को दफनाने के स्थान के रूप में। अगला है, राख का टीला निम्नलिखित में से किस पाषाणिक स्थल से संबंधित है? बुदिहाग, संगनकल्लू, कोल्डीहवा, ब्रह्मगिरी। आपको बता दें तेईस, तेईस का आंसर होगा बी, इसका आंसर होगा बी संगनकल्लू। क्या होगा? संगनकल्लू। संगनकल्लू से इसका स्थान प्राप्त होता है, संगनकल्लू। भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? आपको बता दें गुफाओं के शैल चित्र के लिए फेमस है। किसके लिए? गुफाओं के शैल चित्र के लिए यह प्रसिद्ध रहा है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? तो आपको बता दें ये हो जाएगा आपका भीमबेटका। क्या हो जाएगा? भीमबेटका कहाँ है? मध्य प्रदेश में है, एमपी में है, ये फेमस है।
अजंता जानते हैं जिस किस चित्रकला के लिए, बाघ और अमरावती ये सब विभिन्न आधुनिक कलाओं के लिए, मतलब उत्तर मध्यकाल प्राचीन भारत के लिए फेमस हैं। इसके बाद देखिए भीमबेटका की गुफाएं कहाँ स्थित हैं, आपको बता दें ये आपका हो जाएगा अब्दुल्लागंज रायसेन रायसेन जिले में स्थित है। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले के अब्दुल्लागंज में यह स्थित है। भोपाल में जानते हैं मानव का संग्रहालय स्थित है। पंचमढ़ी भी गुफाओं के लिए फेमस है। सिंगरौली कोयला उत्पादन के लिए मुख्य रूप से फेमस है। भारत में किस शिलाश्रय में सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? घघरिया, भीमबेटका, लेखैया, आदमगढ़। तो आपको बता दें क्या हो जाएगा, भीमबेटका। भीमबेटका में सबसे ज्यादा शैलचित्र प्राप्त हुए हैं। अगला है गैरिक मृदभांड पात्र ओसीपी का नामकरण हुआ था हस्तिनापुर में। क्या हो जाएगा इसका आंसर? हस्तिनापुर में हुआ था, अहिछत्र में नहीं हुआ था, नोह में नहीं हुआ था, लाल किला में नहीं हुआ था। इसका आंसर हो जाएगा हस्तिनापुर में इसका नामकरण किया गया था। अगला होगा 28 नंबर, 29 नंबर होगा ताम्रास्म, ताम्र अस्म, ताम्र और पत्थर काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घर के फर्श के नीचे किस तरह रखकर दफनाते थे? तो ये उसका उत्तर हो जाएगा उत्तर से दक्षिण की ओर रखकर वो दफनाते थे। अगला हो जाएगा निम्नलिखित में से किस स्थल से मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी समाधान से प्राप्त हुआ है? तो आपको बता दें क्या हो जाएगा, बुर्ज होम। बुर्ज होम कहाँ है? कश्मीर में है, जम्मू कश्मीर में है। तो अब कश्मीर जम्मू हट गया है, केवल कश्मीर बचा है, तो कश्मीर में है। ये क्या है? बुर्ज होम। मास्की में अशोक का अभिलेख है। चिरांद जो है फेमस है, और ब्रह्मगिरी जो है आपको पता ही है ब्रह्मगिरी किसके लिए फेमस है। निम्नलिखित में से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है? तो आपको बता दें इसका क्या हो जाएगा आंसर, मानव के साथ कुत्ता दफनाया गया है। थर्टी वन क्वेश्चन नंबर है, थर्टी वन क्वेश्चन नंबर हो जाएगा ए, बुर्ज होम। बुर्ज होम से जो कश्मीर का है, ये यहाँ से जो है कुत्ते के दफनाने जाने का साक्ष्य है। आपको बता दें बुर्ज होम पाषाण काल, पाषाण काल का भी जानकारी देता है। इसके अतिरिक्त जो है जानकारी देता है किसकी? सैंधव की, सैंधव की भी ये जानकारी देता है। अगला है गर्त आवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। आपको बता दें कहाँ से प्राप्त होंगे? बुर्ज होम से। बुर्ज होम से गर्त आवास के साक्ष्य भी प्राप्त होते हैं। अगला प्रश्न है, आपको बता दें बिंद क्षेत्र के किस शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? तो आपको बता दें ये हो जाएगा आपका तैंतीस नंबर, तैंतीस का हो जाएगा ए, तैंतीस का ये हो जाएगा मोरहना पहाड़। मोरहना पहाड़ से सबसे ज्यादा मानव कंकाल प्राप्त बिंद क्षेत्र में शिलाश्रय सबसे ज्यादा प्राप्त हुए हैं। कहाँ से? मोरहना पहाड़ से। इसके बाद बात करते हैं भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण निम्नलिखित में से विभाग मंत्रालयों में किसका संलग्न कार्यालय है? तो आपको संस्कृति मंत्रालय का है। किसका है? संस्कृति मंत्रालय का है। किसका पूरा नाम होता है? प्राचीन भारतीय इतिहास एवं पुरातत्व तथा संस्कृति, इसका पूरा नाम है एंशियंट का। तो ये जो है किसके अंतर्गत काम कर रहा है? संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत काम कर रहा है। अगला है, अगला प्रश्न है आपका, भारतीय पुरातत्व का जनक किसको कहा जाता है? तो आप जान लीजिए भारतीय पुरातत्व को जनक कहा जाता है अलेक्जेंडर कनिंघम महोदय को कहा जाता है। भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है किसको? कनिंघम महोदय को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ स्थित है? कहाँ पे स्थित है आपको बता दें, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय स्थित है वह कहाँ है? भोपाल में स्थित है। कहाँ पर है? भोपाल में स्थित है। इतने प्रश्न अभी तक ऐसे हैं जो आपको परीक्षा में अभी तक पूछा गया है। अब इसके अतिरिक्त जो है अन्य प्रश्न हैं वो सैंधव सभ्यता होगा। अगली बार जब हम चर्चा करेंगे अगले प्रश्न उत्तर में तो हम लोग चर्चा करेंगे किसकी? सैंधव, सैंधव सभ्यता की चर्चा करेंगे। किसकी चर्चा करेंगे? सैंधव की चर्चा करेंगे। सैंधव, सैंधव सभ्यता की चर्चा करेंगे। सैंधव सभ्यता से कौन कौन से प्रश्न प्रीवियस ईयर में आए हैं उसकी बात यहाँ पर करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद। आप हमारे साथ जुड़े रहिए इस श्रृंखला से। यह हमारा पार्ट वन है, इस श्रृंखला से जुड़े रहिए। Manoj IAS YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अपनी समस्याओं को कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास में। जय हिंद।